संपूर्ण चराचर जगत पर जो माया ने अपना प्रभाव डाल दिया है उससे तुम्हें मुक्त होना है। केवल आप और दूसरी तरफ संपूर्ण चराचर माया का भ्रमात्मक आकर्षण, उपासक को हक हर आकर्षण को निष्फल कर देना है, निष्प्रभावित कर देना है, तब वो जयति जयति जग उच्चरे। और ये कोई मेहनत की बात नहीं है। इतना बड़ा कार्य केवल भगवान की शरण में होकर उनके भजन से हो जाएगा, केवल भजन से। पर भजन करने के लिए आवश्यक है, भजन न होई संग बिन, भजन बिना नहीं प्रेम। तो माया भगवती पहले संग ही हटा देती है, हम दूर ही करती है, तुम्हारा प्रभाव ही नहीं पड़ेगा, श्रद्धा ही नष्ट कर देती है, हम चलने ही नहीं देंगे। अब क्या करें, तड़फड़ा। अगर कोई चाहता भी है कि आपका काम बन जाए तो आप कहते हैं हमें बना ले, नहीं तुम धरे रखो अपने पास जादूगिरी अपनी, भजन हो जो भी संग, नमस्कार प्रणाम। अब क्या करोगे? आपके पास मंत्र है, आपके पास उपासना है, पर आप प्रयोग नहीं कर रहे, तो आपको आकर्षण के द्वारा फंसाती चली जा रही। ऐसा कुछ नहीं है। गले में गोपाल जी बांध लो, समझ रहे हो, तो सोचो कि माया नहीं लगेगी तो गोपाल जी ऊपर है, माया नीचे उसके। <laughs> क्योंकि गोपाल जी की ही है वो। बात तो ये है ना कि ऐसा कुछ हो कि जैसे कि ये अमुक चीज पास रख लो, वो माया प्रभाव नहीं डालेगी, तो चलो हो जा कि हाँ, आप राधा नाम गले में, माथे में, सब जगह ऐसे देखो पहने हैं ना, ये ये पहने राधा नाम पहने, बोले अब माया का प्रभाव नहीं, नहीं पहने रहोगे, ये भी पहने रहोगे, क्योंकि वो इन्हीं की शक्ति से युक्त है, किसी और की शक्ति से नहीं, उन्हीं की शक्ति से युक्त है। अगर कह दिया यहां माया क्या करेगी धाम में, अरे तो धाम ही की रची हुई है ना, किसी और की थोड़ी है, किसी और की हो। मान लो कि जैसे एक मायासुर था, तो अब उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा आपके ऊपर। कोई और मायावी आप पे जादू टोना, उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। कोई भूत प्रेत शैतान, उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन हरि की माया तो वो तो हरि की है ना, वो तो प्रभाव यहां भी डाल देगी, यहीं बैठे राधा वल्लभ जी में बैठे बैठे डाल देगी। देखो ऐसा करते हैं, ऐसा करते हैं, वही राग द्वेष चल, यही तो माया है। माया का मतलब क्या है? प्रभु की सिवा और जो कुछ दिखाई दे, सुनाई दे, समझ में आए, वो सब माया दिखा दे रही, वो माया सुनाई दे रही। प्रभु के सिवा और कुछ भी। तभी तो आचार्य चरण कह रहे हैं, रसना कटो जो अन रटो, निरखियन फुटो नयन, श्रवण फुटो जो अन सुनो, श्री राधा जस बहन। क्योंकि यही निर्मल सच्चिदानंद प्रेम रस प्राप्ति का स्वरूप है। बहुत विचित्र है। हम प्रभु का भजन करके और माया में फंसना मांगते हैं। देखो उसकी चतुराई माया की।
माया मुक्त करने वाले का भजन करके माया में ही फंसना मांगते हैं कि हम पर बिहारी जी कृपा करो और ये मोटा जाल हमें और फंसा ले। अभी जितने में फंसे हुए उतने में संतोष नहीं है, और फंसा दो, ये और बढ़ाओ प्रपंच। तो बिहारी जी मुस्कुराते हैं कि यार हमारा तो श्री विग्रह का रूप धारण करना या अवतार लेना या ग्रंथ रूप में या संत रूप में जो है वो तो हमारे इस माया से मुक्त होने के लिए, और तुम इन्हीं का आश्रय लेकर और प्रपंच माया मांग रहे हो, कैसी मेरी विचित्र माया। तो वो भी हंसते हैं। भगवान की बड़ी विचित्र लीला है। कुछ समय के लिए हम आए हुए हैं, अच्छे से समझ लो। अभी निकलते ही वो अपना छू करेगी माया। <laughs> अब तो देख रहे बड़ा कभी कभी बड़ा मतलब एकांत में चिंतन में कभी कभी अगर हम कहानियां लिखे ना ऐसे <laughs> तो पूरा रजिस्टर भरते चले जाए कि आवाज हमारे मन में ऐसा ऐसा चल रहा, पूरा ऐसे सब सावधान, हर समय सावधान। जो महापुरुष जन कह रहे हैं ना कि हानि हरिवंश के नाम अंतर परे, वो यही का हनुमंत विपति प्रभु सोई जब तो सुमिरन। क्यों क्यों कहा इतने बड़े ज्ञानी महापुरुष श्री हनुमान जी महाराज जो अमोघ बलशाली अमोघ ज्ञानी हैं, वो कह रहे हैं प्रभु बड़ी से बड़ी विपत्ति कोई विपत्ति नहीं, क्योंकि वो माया है, भ्रम है। आपका स्मरण भजन छूटा यही विपत्ति है, क्योंकि आप वो फंस जाएगा। आप जैसे राधा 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 अंदर चला रहे हो, भजन कर रहे हो, और आप कहीं भी जा रहे हो, कुछ भी दृश्य है, वो फंसने नहीं देगा। आपके संस्कार ऐसे नहीं बनने देगा जिससे आपको पुनर्जन्म हो। देख भी रहे हो, सुन भी रहे हो, चल भी रहे हो, खा भी रहे हो, पी रहे हो, पर वो संस्कार ऐसे नहीं बनने देंगे राग के जिससे आपका जन्म हो, क्योंकि नाम चल रहा है, वो सब मिटाता चला जा रहा है। एक नाम ही कल्याण के लिए काफी है। एक बार जिन नाम लिए हित सो होयति दीन, ताको संग न छाड़ही ध्रुव अपनो कर लीन। लेकिन एक बार कहा राधा तो एक वृत्ति कटी तो दूसरी उसने सम्मोहन की डाल दी। अब अब क्या करें? अब दूसरी बार राधा, अब हमारा युद्ध प्रारंभ हो गया। वो हमें सम्मोहित करेगी ये भ्रमात्मक माया, और हम भगवान नाम के प्रभाव से उसको काटते रहेंगे। ये कलिकाल मलायतन मन कर देख विचार, श्री रघुनाथ नाम बिन नाहिन आद आधार। गोस्वामी जी कहते हैं ये कलयुग ऐसी मलिन वृत्तियां प्रकाशित करता रहेगा, मल का आगार है। यदि बचना चाहते हो तो एक ही उपाय है, प्रभु का नाम कभी मत भूलो।